हेलो डियर एस्पिरेंट, उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आज इलेक्शन का मैंडेट आ रहा है इंडिया में, तो आप सबको इसकी बहुत बहुत बधाई। देखिए ज़बरदस्त अपने लोकतंत्र को एंजॉय कीजिए, है ना, डेमोक्रेसी को एंजॉय कीजिए। देखिए कैसे क्या माहौल चेंज हो रहा है, सब कुछ बहुत बेहतरीन तरीके से। लेकिन उससे पहले आप सबके लिए खुशखबरी है, हम लेकर आए हैं फ्री मेंटोरशिप प्रोग्राम 2025 के लिए। कब शुरू हो रहा है ये प्रोग्राम, ध्यान रखिएगा, फर्स्ट ऑफ जुलाई, फर्स्ट जुलाई से शुरू हो रहा है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि जीत के लिए हो जाइए तैयार और जरूर ज्वाइन कीजिए। विश्वास कीजिए जबरदस्त सेशन होगा। ऐसा मेंटोरशिप आपको आज तक अगर कहीं आपने पेड दे के भी किया होगा ना, जैसे मैं देखता हूँ कहीं कहीं बीस बीस हजार रुपए दे के पेज पेज आ, मतलब मेंटोरशिप प्रोग्राम दिए जा रहे हैं, तो आप विश्वास कीजिए उससे अच्छी क्वालिटी, उससे जबरदस्त चीजें आपको यहाँ पे मैं फ्री में दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है व्हाट्सएप ग्रुप का, आप जाके वहां ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आई बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे जाके वो वीडियो देखिए जो मैंने मेंटोरशिप पे बनाया है, जिससे आपकी जो चीजें हैं ना, जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो सके और आप बिना मतलब के जो भाग दौड़ मची रहती है और एक जगह स्थिर होकर आप तैयारी नहीं कर पाते हैं, उससे बच जाएंगे। ठीक है, तो हम लोग का PYQ का सेशन चल रहा है जिसमें मैं वो PYQ बता रहा हूँ जहां आप ना थोड़ी लॉजिकल थिंकिंग करके कर सकते हैं। मैं सब PYQ नहीं करवा रहा हूँ, बस वो करवा रहा हूँ जहां लॉजिकल थिंकिंग लग जाती है और आप उस क्वेश्चन को गलत करके आते हैं, तो वो क्वेश्चन गलत ना हो इस वजह से। ठीक है, तो ये मेंटोरशिप प्रोग्राम आप सबको ज्वाइन करना है, ध्यान रखना है कि आइए इसके बारे में थोड़ा सा आपको और बता दूं तो आप समझ पाएंगे। अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सएप का ग्रुप है आप उससे ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं, तो आप हमें इस नंबर पे 9696722831 पर हमें व्हाट्सएप कीजिए। ठीक है, यहाँ पे जब आप हमें व्हाट्सएप करेंगे तो हम आपको उस ग्रुप में जोड़ देंगे, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सीधा व्हाट्सएप पे आप जुड़ जाइए। ठीक है, सीधा जुड़ जाएंगे। और एक बात और यहाँ मैं बता दूं, 30 तारीख को थर्टीएथ जून को एक जबरदस्त वेबिनार होगा। वेबिनार एक ग्रोथ मीटिंग होगी। क्या होगी? ग्रोथ मीटिंग। ठीक है, ये ग्रोथ मीटिंग ना आपकी जिंदगी के लिए बहुत बेहतरीन है। विश्वास कीजिए, कोई नहीं बात करता आपकी पर्सनालिटी पे, कोई नहीं बात करता आपकी कमिटमेंट पे, कोई नहीं बात करता आपके डेडिकेशन पे। हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि अगले एक साल में वो पागलपन आप कैसे बना सकते हैं जिससे आपका यूपीएससी का जो सपना है क्रैक करने का वो आप पार कर पाएं। लेकिन उसके लिए ये ग्रुप ज्वाइन कीजिए, यहाँ हमसे बात कीजिए और 100% है कि आपको वो ज़बरदस्त चीज़ें मिलेंगी। ठीक है, तो बिल्कुल देर नहीं करना है। लेकिन उससे पहले चलिए शुरू करते हैं अपना इस सेशन को। जैसा कि हमने 2023 कंप्लीट कर लिया था, 2022 भी कंप्लीट कर लिया है, 21 कर लिया है और 2020 हम लोग ऑन गोइंग हैं। हम क्या हैं? ऑन गोइंग हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, बिल्कुल डिले नहीं करेंगे। आज के क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, आपका दिमाग 100% कुछ और ओपन होगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे। आज का पहला क्वेश्चन क्या लिखा है?
ध्यान से पढ़िए, ऐसा क्वेश्चन ना ये सेम वाला 2023 में भी लाया था, 2022 में भी लाया था, 2021 में भी लाया था और 2020 में भी ला रहा हूँ। देखो क्वेश्चन इसी तरह से आ रहे हैं, जब आ रहे हैं उनको पकड़ो ना, पकड़ना ही तो है एग्जाम में, लेकिन हम पकड़ नहीं पाते हैं। क्या लिखा है? भारत का संविधान संघवाद, धर्मनिरपेक्षता, मौलिक अधिकार और लोकतंत्र के संदर्भ में अपनी बुनियादी संरचना को परिभाषित करता है। क्या करता है? परिभाषित करता है। देखो साफ साफ लिखा है, यानी कि the constitution of India defines its a basic structure in the term of federalism, secularism, fundamental rights and democracy. तो इसका मतलब मैंने आपसे क्या बताया था कि जब भी यूपीएससी कहे कि संविधान ये क्या करता है, डिफाइन करता है या इसको क्या करता है, इसकी विशेषता कुछ बताता है, तो ऐसे चीजों को हमेशा गलत काट देना, क्योंकि संविधान प्रावधान करता है, प्रोविजंस देता है, ना कि किसी चीज को परिभाषित करता है। ध्यान रखना, परिभाषित करने के लिए अलग-अलग लॉ बनाए गए हैं, अलग-अलग कानून बनाए गए हैं। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा माइंड में। तो ये ऑप्शन हमेशा गलत होता है। 2023 में भी ऐसा क्वेश्चन था, 2022 में भी था, 2021 में भी था और 20 में भी था। देख रहे हो? और उसके बाद लोग कहते हैं कि यार नहीं अप्लाई, कैसे नहीं अप्लाई होता, करके तो देखिए। ठीक है भाई, तो ये चलिए गलत हो गया। अगला, भारत का संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए उन आदर्शों को संरक्षित करने के लिए न्यायिक समीक्षा का प्रावधान करता है जिस पर संविधान आधारित है। तो बिल्कुल प्रावधान की बात है ना, क्या करता है? प्रावधान करता है। तो बिल्कुल है कि नहीं, प्रावधान करता है लिखा है, और प्रावधान का तो काम ही है संविधान का, लेकिन परिभाषित का नहीं है। तो ध्यान रखना, the constitution of India provides, बिल्कुल प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? B only two, B only two. ठीक है, सिंपल सा था ना। तो ऐसे ही लॉजिकल थिंकिंग 24 में लगा के आना, 100% क्वेश्चन सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन 1 का बी। ठीक है, अगला अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की। क्या लिखा है, ध्यान से पढ़ो। भारत के 36% जिलों के केंद्रीय भूजल प्राधिकरण द्वारा अत्यधिक दोहित या गंभीर रूप से वर्गीकृत किया गया है, किया गया है। ठीक है, 36% of Indian districts are classified are over exploited और critical by central ground water authority. अब मैंने आपसे याद करो एक बात बताई थी कि जब भी यूपीएससी स्टेटमेंट बनाती है, जब कहीं पे परसेंटेज दिया होता है वो ऑप्शन क्या होता है, गलत होता है। 2023 में भी बताया था, 22 में भी बताया था, ठीक है, शायद 21 में था कि नहीं याद नहीं है, लेकिन 20 में भी है। तो आप देखो ना, परसेंटेज आया है मैं काट दूंगा, क्योंकि परसेंटेज का मामला हमेशा गलत होता है इस elimination technique के अकॉर्डिंग। ठीक है, और देखो ऐसा नहीं है कि मैं बस एक बार बता दिया उसको अप्लाई नहीं करवा रहा हूँ, दर साल दर साल अप्लाई करवा रहा हूँ। और ये चीज सीखिए और यही सीखना है, नहीं तो Prelims होगा नहीं, पढ़ते रहो।
हर चीज सिर्फ पढ़ने से बात नहीं बनती है, ये ध्यान रखना। तो भाई ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। आगे क्या लिखा है, जो ये अथॉरिटी है ये फॉर्म हुई थी अंडर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, जिन्होंने अभी करंट अफेयर की क्लास की हो तो उसमें मैंने ये बताया है आपको, ठीक है, कि ये बनी है। ओके, भारत में भूजल सिंचाई के अंतर्गत विश्व की सबसे बड़ा क्षेत्र है। अब देखो मुझे पहला गलत है तो मैं पहला काट देता हूँ, पहला काटूंगा, टू एंड थ्री बचता है, और जब थ्री मुझे सब पता है कि सबसे बड़ा है तो मामला दो का फंसता है, तो और दूसरा जब तीसरा सही है, देखो ना सवाल देखिए सेटअप कैसे होता है। अगर मुझे पता है कि भारत में भूजल सिंचाई विश्व में सबसे बड़ा है, ये फैक्ट है, ये डेटा है, तो अब इतना तो मुझे पता है कि सबसे बड़ा है। अब जब सबसे बड़ा है पूरे विश्व में तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये दोनों तीसरा सही है तो यानी कि दूसरा ऑटोमेटिकली सही हो जाएगा। तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, ऑप्शन बी दो और तीन, ठीक है। परसेंटेज ध्यान रखना है, परसेंटेज मैं बार बार कह रहा हूँ, परसेंटेज पे ध्यान रखिएगा, गलत नहीं होना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं, तो टू का बी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या लिखा है, यदि किसी विशेष पौधे की प्रजाति को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची चार के अंतर्गत रखा गया है तो इसका निहितार्थ क्या है? यानी कि अगर शेड्यूल फोर में कोई प्लांट रखा गया है तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 इसका इम्प्लीकेशन कैसे करता है, ये क्वेश्चन है। अब देखो क्या लिखा है, उस पौधे की खेती के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती है। ठीक है सर, कोई बात नहीं, अगर प्लांट स्पीसीज है तो ध्यान रखना लाइसेंस रिक्वायर्ड है। अब दूसरा क्या लिखा है, ऐसे पौधे की खेती किसी भी पारिस्थितिकी में नहीं की जा सकती। अब वो प्रोटेक्शन की बात है भाई, बात है प्रोटेक्शन की, खेती तो की जा सकती है, ध्यान रखना किसी भी परिस्थिति में। अब आप खुद सोचो ना, एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, काट दीजिए। Such plant can not be cultivate under any circumstances. क्या ये पृथ्वी <laughs> ऐसा कहती है कि भाई किसी भी परिस्थिति में उसका कल्टीवेट नहीं किया, ऐसा नहीं हो सकता, ध्यान रखना भाई, तो ऐसा नहीं है, ध्यान रखना, ऐसा एक्सट्रीम स्टेटमेंट काट दीजिएगा। अगला, it is a genetically modified crop plant, ऐसी बात ही नहीं हुई थी, विश्वास करो 1972 का एक्ट है, तब से कुछ खास अमेंडमेंट हुए नहीं है, जेनेटिक का तो कोई मामला है ही नहीं। अच्छा प्लांट की बात है, ध्यान रखना लाइसेंस की जरूरत होती है। थोड़ा सा भी अगर आप लॉजिकल सोचेंगे और थोड़ा सा भी अगर आपने पढ़ा है, है ना, नहीं भी पढ़ा है मैं कह रहा हूँ तब भी लाइसेंस की आवश्यकता होती है। अच्छा गवर्नमेंट कुछ भी काम करती है तो वहां पे करती है ना, लाइसेंस रिक्वायर्ड है, आधार कार्ड रिक्वायर्ड है, या कुछ है उसको रिक्वायर्ड कर देती है, ध्यान रखना। वैसे आधार कार्ड रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन और भी चीजों में आपसे कुछ डेटा फैक्ट मान लिया जाता है, उसी तरह लाइसेंस की आवश्यकता है, ठीक है। तो यहीं से आप पकड़ सकते थे कि सबसे मोस्ट प्रायोरिटीज जो हमारा आंसर होना चाहिए वो ए ही होना चाहिए। ऐसा पौधा पारिस्थितिक तंत्र के लिए आक्रामक और हानिकारक है। अब देखो आप, स्टेटमेंट देखो ना, इससे लग ही जाता है कि लाइसेंस रिक्वायर्ड है, इसीलिए उसको शेड्यूल में डाला गया है सुरक्षित करने के लिए। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलिए बहुत बढ़िया, अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो थ्री का हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ए। ठीक है, ए। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की। अब सवाल पढ़िए, भारत में दाल उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। किसको लेके? पल्स प्रोडक्शन को लेके। ध्यान से पढ़िएगा। पहला क्या लिखा है, काले चने की खेती खरीफ और रबी दोनों फसल के रूप में की जा सकती है। ठीक है, कैन भी लिखा है, मैंने गोला बना दिया क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली होता है, कैन भी सही होता है। ठीक है, आगे, green gram alone account for nearly half of the pulse production. जो दलहन का उत्पादन है उसमें लगभग आधा हिस्सा किसका है, अगेरे मूंग दाल का है। अब आप खुद सोचो, मूंग की जो दाल है कितने घर में बनती है दाल, वो अरहर की दाल उससे ज्यादा बनती है। तो क्या जितनी दालें बनती हैं होती हैं, मतलब जितनी दालें उगाई जाती हैं उसका आधा सिर्फ मूंग है। ये तो खटक रही है ना बात, खुद सोचो खटक रही है। ऐसे स्टेटमेंट तुरंत गलत काट दिया करो, आधा है, आधे से ज्यादा है भैया, और कुछ नहीं है क्या, सिर्फ वही है। ठीक है, अरहर कहा होता तो एक बार सोचते हैं हम लोग कि तूर की दाल है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, तो सिंपल सी बात है, इसको काट दीजिए। स्टेटमेंट टू कर गया। तीसरा, पिछले तीन दशकों में जहाँ खरीफ दालों का उत्पादन बढ़ा है वहीं रफी दालों का घटा है। एक आज मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, जब कभी भी यूपीएससी लिख लो, नोट डाउन कर लो कि जब कभी बोले last three decades, last four decades, last two decades, ऐसे स्टेटमेंट जनरली रॉन्ग होते हैं। क्यों रॉन्ग होते हैं? बिकॉज इतने सालों का डेटा किसी को याद नहीं होता, और यूपीएससी ऐसे स्टेटमेंट इसीलिए बनाती है कि आपकी लॉजिकल थिंकिंग वो चेक करना चाहती है, क्योंकि 10 साल के जाके दालों का तुम पढ़ के नहीं आए हो, कोई नहीं पढ़ता भाई। और यूपीएससी जानना भी नहीं चाहता कि पिछले 10 सालों, 20 सालों में, 30 सालों में, क्योंकि 30 साल की बात, 30 सालों में दालों में क्या हुआ कोई नहीं जानना चाहता। बस यूपीएससी ये देखना चाहता है कि तुम कितना क्रिटिकली सोचते हो, बस ये बात ध्यान रखना। तो कहाँ खरीफ का उत्पादन बढ़ा है, रबी का घटा है। अब खुद सोचो, ये स्टेटमेंट कभी भी लिखा हो पिछले 3 दशकों में, 4 दशकों में घटा है, बढ़ा है, लगातार घटा है, लगातार बढ़ा है, ऐसे स्टेटमेंट हमेशा गलत होते हैं, हमेशा गलत होते हैं, हमेशा गलत होते हैं। ठीक है भाई। अब पहला ऑप्शन क्या लिखा है, यही मुझे सही लग रहा है। अब जहां पे देखो दूसरा तो मुझे गलत है, दूसरा काट दो जहां जहां पे है, ये दूसरा, ये दूसरा, ये दूसरा, बचा क्या, ओनली वन है कि नहीं? बेस्ट। ऐसे ही माइंड लगा के आना प्लीज, एग्जाम हो जाएगा आपका, नहीं लगा के आओगे। और इसको ना प्रैक्टिस करनी पड़ती है। आज 10वां सेशन है, मैं करवा रहा हूँ, करिए। एक आध दो क्वेश्चन बीच में गलत हुए थे बिकॉज ऑफ मैं आंसर आया, मतलब वो होता है ना कि यार जब इतना कॉन्फिडेंस होता है इन सब चीज़ों को लेके तो आप आंसर नहीं देखते हैं, तो वही गलती मुझसे भी हुई है। पर कोई नहीं, अगर 50 क्वेश्चन में मेरे 2 क्वेश्चन गलत हुए हैं तो मैं एक्सेप्ट करता हूँ यार, elimination technique बताता हूँ, इंसान हूँ, हो जाता है।
ठीक है, चलिए हो गया यहाँ पे। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 का हमारा ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट, अब जैसे एक बच्चा ये कमेंट किया था कि सर कैन वाले ऑप्शन कब गलत होते हैं, कब गलत होते हैं, रेयर चांसेस होते हैं, जैसे 5 क्वेश्चन कैन वाला है तो एक क्वेश्चन गलत हो जाता है, तो कब गलत होता है आओ ये भी आज सीख लो। वैसे मैंने एक, अ, 2021 में बताया था ये, लेकिन आज फिर से सीख लीजिए। क्या लिखा है, सौर जल पंपों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to solar water pumps consider the following statement. पहला, solar power can be use for running surface pump and not for some submersible pumps. अब लिखा है सौर ऊर्जा का उपयोग सतही पंपों को चलाने के लिए किया जा सकता है, ना कि समरसेबल पंपों के लिए। अच्छा ये बताओ, चाहे सतही जल हो, सतही पंप हो या ग्राउंड में पंप हो, एनर्जी तो उतना ही लेगी। थिंकिंग लॉजिकल, पंखा तुम छत के नीचे लगाए हो या छत के ऊपर लगाए हो, एनर्जी तो उतना ही लेगा। हम्म, सतही पंप, समरसेबल पंप, क्या एनर्जी की बात अलग हो जाती है क्या? होता होगा तो इतना नहीं होता होगा कि सोलर पैनल उसको चला ही ना पाए। इस बात को ध्यान रखना। एक लॉजिकल थिंकिंग, यूपीएससी ने सिर्फ परेशान करने के लिए क्वेश्चन दिया कि आप सच में ऐसा कुछ इतना लॉजिकल सोच पाते हो कि नहीं। तो सोचने की कोशिश कीजिएगा कि solar power can be use in running, मतलब सरफेस पंप को चला सकता है। तो सी-, सीधी सी बात है, ऐसे स्टेटमेंट गलत काट दो। क्यों? क्योंकि भाई लिखा है यूज दोनों हो सकता है, पावर्स की बात है। आप इतनी लॉजिकल थिंकिंग एग्जाम में लगा के आना, नहीं तो कैन भी है सिर्फ सही ना मार देना। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। अगला देखो, सौर ऊर्जा का प्रयोग केंद्र पार्श्विक पंपों को चलाने के लिए किया जा सकता है, ना कि पिस्टन वाले, जो पिस्टन वाला गोल गोल घुमा के जो स्टार्ट किया जाता है। अब आप खुद सोचो, <clears throat> यानी कि सेंट्रीफ्यूगल पंप चल जाएंगे और जो पिस्टन वाले हैं वो नहीं चलेंगे, ऐसा नहीं है, दोनों चल जाएंगे, क्योंकि एनर्जी की बात है और एनर्जी का कंजम्पशन दोनों में उतना ही होता है लगभग लगभग। थोड़ा सा 100-200 वाट का अगर फर्क पड़ता है तो सोलर वाट अगर 1600 दे रहा है तो 1800 नहीं दे सकता क्या? बिल्कुल दे सकता है भाई, ऐसा नहीं सोचना है, फिर से समझिए बात को, है कि नहीं? ऐसा लॉजिकल थिंकिंग पे सवाल है ये। कोई अच्छा ये बताओ, कभी जाके सोलर पंप के बारे में तुम पढ़ोगे क्या? यूपीएससी के सिलेबस में कहीं पर दिखेगा? नहीं दिखता। तो ये क्वेश्चन क्यों बना है यूपीएससी ने? इसलिए कि आप एग्जैक्टली उस हिसाब से सोच पाते हो कि नहीं कि यार अगर मेरे घर में 2 फैन लगे हैं, मैं कहूँ कि एक फैन ऐसा है जो इन्वर्टर से चलेगा, दूसरा नहीं इन्वर्टर से चलेगा, तो ये थोड़ी बचकानी वाली बात लगेगी ना, सेम वैसी कहानी यहाँ पे है। तो ये दोनों ऑप्शन क्या है, गलत है, तो क्या हो जाएगा, नीदर वन और not two, neither one not two.
ठीक है, तो ध्यान रखना इसको अच्छे से, डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो कमांडो ट्रेनिंग प्रोग्राम आप सभी के लिए मुख्य परीक्षा में महारत लाने के लिए हम शुरू कर रहे हैं 26 जुलाई से। विश्वास कीजिए वो पागलपन जो IAS आईपीएस बनने के लिए चाहिए। क्यों? क्योंकि हम सुबह आपसे साढ़े पाँच बजे मिलेंगे, साढ़े नौ बजे तक डेली मेंस की ट्रेनिंग आपकी होगी, जिसमें मैं वो सब कुछ आपको सिखाऊंगा, वो सभी टैक्टिक्स सिखाऊंगा यूपीएससी मेंस को लेके कि लिखना कैसे। अगर Prelims में मैं इतने टैक्टिक्स सिखा सकता हूँ तो आप सोच भी नहीं सकते मेंस में मैं इतनी मैपिंग आपसे कराऊंगा ना कि, और इतना फ्लो चार्ट बनवाना सिखा दूंगा कि जब आप पढ़ने बैठोगे ना या क्वेश्चन लिखने बैठोगे तो दिमाग में ना ही फ्लो चार्ट बनना और मैपिंग बनना शुरू हो जाएगा। ये करवाऊंगा मैं आपसे, इसीलिए इसका नाम है ट्रेनिंग प्रोग्राम। पूरे एक साल का है यार, दो चार दस दिन की बात नहीं है कि दो चार दस दिन आओ चलो मेंस हो गया, नहीं भैया, एक साल लगातार, मजा आ जाएगा, ध्यान रखना। तो चलिए मिलते हैं आप सबसे। लेकिन हाँ, एक चीज आपको ये नहीं भूलना है कि भाई जो ये मैंने बोला मेंटोरशिप प्रोग्राम, इसको बताइए लोगों को जिनको जरूरत है। अगर आपको भी जरूरत है तो आइए 2025 में कुछ धमाल करते हैं, कुछ बड़ा करते हैं, कुछ बेहतरीन करते हैं, तो जीत के लिए हो जाए तैयार वो सब कुछ जो आपको चाहिए। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, bye.